Hello my dear student, welcome to online classes. So today date is 7th June 2021 and day is Monday. So so, हमें क्या करना है, हमें revision करना है यू टू के लिए। तो आपका जो एसएसटी का पेपर है वो नेट नेट जू से शुरू होने जा रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें दो यूनिट को पढ़ लेना है। एक पहला लेसन, सेकंड पहला लेसन को छोड़ के दूसरा लेसन आपको पढ़ना है और तीसरा तीसरा लेसन आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो देखो बच्चों, क्वेश्चन ऐसे आ सकते हैं, आपको कैसे revision करना है। जैसे आपको यहाँ आ सकते हैं, हिमालय में कौन सा रेंज ज्यादा बड़ा है और उसका लेंथ कितना है, ऐसा हो सकता है। और जो हमारा ब्रह्मपुत्रा रिवर है वो हिंदुस्तान में कहाँ से एंटर होता है, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। तो आपको ऐसे पढ़ लेना है, बुक को भी पढ़ना है, साथ साथ एक्सरसाइज को भी पढ़ना है। तो आपको ये क्वेश्चन भी आ सकते हैं, हिमालय में सबसे हाईएस्ट पीक कौन सा है, तो आपको क्या लिखना है, माउंट एवरेस्ट। तो ऐसा भी हो सकता है कि जो हमारा हिमालय से वो कितने रेंज में डिवाइड हुआ है, तो आपको क्या लिखना है, जो हमारे इनर साइड है उसे हम ग्रेटर हिमालय कहते हैं, जो हमारे बीच में आते हैं उसे हम मिडिल हिमालय कहते हैं, और जो लास्ट में आउटर है उसे हम आउटर हिमालय या शिवालिक भी कहते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है बच्चों। तो क्वेश्चन ये भी आ सकते हैं कि ग्रेटर हिमालय का लेंथ कितना है, तो ग्रेटर हिमालय कहाँ से शुरू होता है और कहाँ खत्म होता है, तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ग्रेटर हिमालय में कौन से ग्लेशियर से, उन ग्लेशियरों से कौन कौन सा रिवर निकलते हैं, कौन सा रिवर हमारे हिंदुस्तान में पहुँचते हैं और कौन सा रिवर बे ऑफ बंगाल में फ्लो होता है और कौन सा रिवर अरबियन सी में फ्लो होता है, ये आपको आ सकता है। और ये क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि काराकोरम माउंटेन कहाँ पे है और काराकोरम रेंज में सबसे हाईएस्ट पीक कौन सा है। और ये भी आ सकते हैं लाइफ इन द रीजन, अब उन रीजनों में किस तरफ लाइफ गुजरते हैं लोग, तो ये क्वेश्चन आ सकते हैं। टेरिस फॉर्मिंग क्या होता है, तो आपको हर एक टॉपिक पढ़ना है। जम्मू कश्मीर में ये फिरन क्या होता है, कंगड़ी क्या होता है, ये सर आपको पढ़ना है।
तो हिमाचल प्रदेश में क्या फेमस है और मतलब जो वहाँ के औरतें हैं वो क्या पहनते हैं, वहाँ के जो मेंस है वो क्या पहनते हैं, वहाँ पे पॉपुलर फेस्टिवल क्या है, ये सारा कुछ आ सकता है। तो आपको क्या करना है, आपको ये सारा पढ़ना है। तो ये फिलहाल मैच द कॉलम को छोड़ो, ये नहीं आ सकता है, और ये भी नहीं आएगा। तो क्वेश्चन आ सकता है, क्वेश्चन में से आपको सारा कुछ पढ़ना है। तो question triple range of Himalaya आ सकता है, टेरेस फॉर्मिंग आ सकता है, स्कीम फेमस फॉर ये भी आ सकता है। What are the main occupation of the people of Arunachal Pradesh का जो पीपल है उनका क्या ऑक्यूपेशन, ये भी आ सकता है। How can we tell the tribe of Naga belongs to, और ये भी आ सकता है। सो, आपको क्या करना है, एवरी क्वेश्चन लर्न, हर एक क्वेश्चन को आपको पढ़ना है एंड रीड, और हर एक टॉपिक को क्या करना है आपको पढ़ना है। तो इंशाल्लाह कल हम नया टॉपिक, नया नॉर्दर्न एंड कोस्टल प्लेन को आपको रिवीजन करेंगे, आपको कैसे पढ़ना है ये सिखाएंगे, ठीक है बच्चों। तो इंशाल्लाह होप, उम्मीद करता हूँ आप सब यू, ये यूट्यूब देख ले और अच्छे से यूट्यूब का, यूट्यूब का प्रिपेयर करे। और इंशाल्लाह कल मिलते हैं एक नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज।